हाय एवरीवन, इस वीडियो में देखते हैं JSSC प्रीवियस ईयर सवाल। तो JSSC प्रीवियस ईयर सवाल के अंतर्गत आज के वीडियो में देखेंगे झारखण्ड दारोगा SET-3 में पूछे गए सवाल। तो झारखण्ड दारोगा SET-3 में विज्ञान सेक्शन से जितने भी सवाल पूछे गए थे सारे सवाल देखेंगे जो JSSC सीजीएल और JSSC के अन्य एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं SET-3। तो SET-3 का पहला सवाल क्या था विज्ञान सेक्शन से? तो एक क्षेत्र जिसमें स्थलीय, समुद्री और तटीय पारिस्थितिक तंत्र शामिल हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसे बायोस्फीयर रिजर्व यानी कि जीव मंडल रिजर्व बोला जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3। तो एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें स्थलीय, समुद्री और तटीय पारिस्थितिक तंत्र शामिल होते हैं उसे जीवमंडल रिजर्व कहा जाता है। तो ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं। जिस दर से वस्तु अपना स्थान बदलता है उसे डैश कहा जाता है। खिंचाव, गति, वेग, घर्षण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वेलोसिटी कहा जाता है। तो जिस दर से वस्तु अपना स्थान बदलता है उसे वेलोसिटी कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन तीसरा। तीसरा सवाल देखते हैं। एक उपकरण जो बिजली के चार्ज को पहचानने के लिए उपयोग किया जाता है उसे डैश कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विद्युतदर्शी इलेक्ट्रोस्कोप। तो इलेक्ट्रोस्कोप ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से बिजली के चार्ज को पहचाना जाता है। तो इसका सही आंसर भी ऑप्शन तीसरा ऑप्शन है। चौथा सवाल देखते हैं। बैटरी में कौन सा एसिड का उपयोग किया जाता है? तो बैटरी में कौन सा एसिड का प्रयोग किया जाता है? Hydrochloric acid, hydrobromic acid, sulphuric acid, nitric acid. तो इसका सही आंसर है बैटरी में जो होता है सल्फ्यूरिक एसिड का उपयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड, ऑप्शन तीसरा। पांचवा सवाल देखते हैं। रेत और कंकड़ के रूप में जाने जाने वाले कणों को दूर करने की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है। तो रेत और कंकड़ के रूप में जाने वाले जाने वाले कणों को दूर कैसे किया जाता है? अपक्षरण। तो सही आंसर अपक्षरण हो जाएगा। छठा सवाल देखते हैं। तापमान जिस पर वायु में जल वाष्प तरल अवस्था में है वह क्या कहा जाता है? तो तापमान तापमान जो है जिस पर वायु में जल वाष्प तरल अवस्था में है वो उसे ओसांक कहा जाता है। तो सही आंसर है ड्यू पॉइंट ओसांक। सातवां सवाल देखते हैं। संगम एक प्रकार का डैश है। तो तो अवसादी चट्टान इसका सही आंसर हो जाएगा अवसादी चट्टान तीसरा, सेडिमेंट्री रॉक्स। आठवां सवाल देख लेते हैं। मेंटल के नीचे स्थित होता है। तो मेंटल किसके नीचे स्थित होता है? मेंटल जो है पृथ्वी के पपड़ी के यानी कि अर्थ क्रस्ट, अर्थ के क्रस्ट के नीचे होता है। नौवां सवाल अब देखते हैं।
सौरमंडल में सबसे अधिक चंद्रमाओं वाला ग्रह कौन है? तो सौरमंडल का कौन सा ग्रह है जिसका सबसे अधिक उपग्रह है? तो इसका सही आंसर क्या है? सौरमंडल का सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। तो सही आंसर है बृहस्पति। और मंगल के कितने उपग्रह है? तो मंगल के दो उपग्रह हैं, कौन कौन? एक फोबोस और डिबोस। दसवां सवाल, खमीर अंगूर को, अंगूर की चीनी को डैश में परिवर्तित कर देती है। तो खमीर यीस्ट जो है चीनी को किसमें परिवर्तित कर देती है? अल्कोहल में। तो सही आंसर हो जाएगा अल्कोहल। ग्यारहवां सवाल देखते हैं, पवन की गति की माप की इकाई डैश कहा जाता है। तो पवन की गति की इकाई की माप क्या है? जहाज मील, नोट। इसका सही आंसर है। बारहवां सवाल क्या है? डैश दस खनिजों का एक पैमाने है जो बहुत ही नरम तालक से लेकर बहुत कठिन हीरे तक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोह की कठोरता का स्केल। तेरहवां सवाल अब देखते हैं, उत्तरी अटलांटिक महासागर पर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को डैश कहा जाता है। तो उत्तरी अटलांटिक महासागर पर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को क्या कहा जाता है? हरिकेन। तो सही आंसर पहला हो जाएगा हरिकेन। चौदहवां सवाल अब, प्लांट सेल की दीवारों का एक बुनियादी संरचनात्मक घटक डैश है। तो प्लांट सेल की दीवारों का एक बुनियादी संरचनात्मक घटक क्या है? सेल्यूलोज। तो सही आंसर हो जाएगा सेल्यूलोज। पंद्रहवां सवाल, जब लाल लिटमस पेपर एक बेस में डुबा दिया जाता है तो लाल लिटमस पेपर किस रंग में बदल जाता है? तो लाल लिटमस पेपर को एक बेस में डुबा दिया जाता है यानी कि क्षार में, तो लाल लिटमस पत्र का कलर कैसा हो जाएगा? नीला। तो सही आंसर है नीला हो जाएगा, ब्लू। सोलहवां सवाल की ओर बढ़ते हैं, निश्चित संरचना का कानून कब प्रस्तावित किया गया था? तो निश्चित संरचना का कानून कब प्रस्तावित किया, किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था, किसके द्वारा पूछा गया था? तो जोसेफ प्राउस्ट के द्वारा किया गया था। तो सही आंसर हो जाएगा इसका जोसेफ प्राउस्ट। अगला सवाल देख लेते हैं, डैश प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोशिका विभाजन के बाद दो कोशिकाओं को विभाजित किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साइटोकाइनोसिस। तो साइटोकाइनोसिस प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोशिका विभाजन के बाद दो कोशिकाओं को विभाजित किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा। अठारहवां सवाल की ओर बढ़ते हैं, मिट्टी में एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, तो कौन सी बैक्टीरिया जो है मिट्टी में रहता है? राइजोबियम। तो सही आंसर है राइजोबियम हो जाएगा इसका दूसरा ऑप्शन। उन्नीसवां सवाल की ओर बढ़ते हैं। सबसे प्रचुर खनिज कौन सा है? तो सबसे प्रचुर खनिज समूह जो है सिलिकेट, तो सही आंसर हो जाएगा सिलिकेट, यानी कि तीसरा ऑप्शन। बीसवां सवाल देखते हैं इस सेट का आखिरी सवाल, क्योंकि बीस सवाल पूछे गए थे साइंस से। तो डैश में सल्फर परमाणु एक या एक से अधिक धातु से बंधे होते हैं, तो कि, किसमें? सल्फाइड में। तो सल्फाइड में सल्फर के परमाणु जो है एक या एक से अधिक धातु तत्व से बंधे होते हैं। तो ये थे Jharkhand Si SET-3 में साइंस सेक्शन से पूछे गए सवाल। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।